लालगंज, श्री राम सुमिरन पूर्व जिला पंचायत सदस्य बाराबंकी, ये सब भारतीय जनता पार्टी छोड़कर आज SamajwadParty में राष्ट्रीय अध्यक्ष जी पर आस्था व्यक्त करने आए हैं। इन सभी का मैं स्वागत करता हूं। राम हृदय राम दर्जा प्राप्त भारतीय जनता पार्टी के दर्जा प्राप्त मंत्री रहे हैं। राम हृदय राम जी भारतीय जनता पार्टी छोड़कर आज SamajwadParty में शामिल हो रहे हैं।
प्रोटोकॉल के तहत जो हमें और आपको करना है वो लगातार हम लोग उस चीज़ को अपना रहे हैं। मैं सबसे पहले आज SamajwadParty में शामिल होने वाले श्री भानु प्रताप सिंह जी एडवोकेट, उनको बधाई देता हूं, धन्यवाद देता हूं। हमारे गठबंधन के साथ आए हैं, गठबंधन के साथ हमारे आए हैं, मैं उनका स्वागत करता हूं, बधाई देता हूं। साथ ही साथ वीरांगना उदा देवी पासी गौरव मंच के बड़ी संख्या में लोग आज SamajwadParty से जुड़ रहे हैं। इस लड़ाई को और आगे बढ़ाते हुए मजबूत बनाने का काम कर रहे हैं। इन सभी लोगों के सहयोग के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और बधाई देता हूं। SamajwadParty ने तय किया था कि जिस तरीके से UttarPradesh में जिस समय समाजवादी सरकार थी, समाजवादी पेंशन योजना शुरू की गई थी। समाजवादी पेंशन योजना के तहत बड़ी संख्या में गरीब जो हमारी माताएं हैं, बहनें हैं, उनकी मदद करने का काम हो रहा था। समाजवादी पेंशन योजना थी, वो साल में 6000 रुपये मिलते थे और लगातार बुंदेलखंड का कोई गरीब परिवार नहीं मिला रहा होगा जिसको समाजवादी पेंशन से जोड़ा ना गया हो। इसी तरह मुझे याद है, कभी कभी मैं जब टीवी में देखता था कि कोई खबर ऐसी है जहां पर गरीब परिवार के साथ संकट या परेशानी में है, तो उनको समाजवादी पेंशन से जोड़ करके उन परिवारों की मदद की जाती थी।
व्हाट्सएप पे भेजा, लाइव चल रहा है अखिलेश का। नहीं, भेज दिया मैंने अखिलेश का आपको। हाँ, चालू हो गया, उसको लाइव कटवा दी।
इसी तरह बनारस में मुझे याद है, मुसर बिरादरी के लोगों की खबर मैंने टीवी पर सुनी थी और उसको जब मैंने देखा तो जिस जर्नलिस्ट ने वो खबर बनाई थी उस जर्नलिस्ट से मैंने बात की, उसने कहा कि मैंने तो कम दिखाया है, लेकिन इससे ज़्यादा हालत खराब है मुसर बिरादरी के लोगों की।
उसी समय वहां के जिलाधिकारी जो मौजूद थे बनारस के, मैंने उन्हें फोन किया और मैंने कहा कि इन परिवारों को समाजवादी लोहिया आवास से जोड़ करके लोहिया आवास दे दिया जाए। और मुझे खुशी है इस बात की कि मुझे जानकारी मिली जब मैं पिछली बार अभी ललितपुर गया था कि पूरा का पूरा गांव लोहिया आवास से बन चुका है। सभी को उस समय उस योजना से जोड़ा गया और साथ ही साथ समाजवादी पेंशन देने का भी काम हुआ था। इसी तरह Lucknow मोहल्ला, Lucknow में पीजीआई के पास सपेरे रहते थे और उन सपेरों का जगह ले ली गई थी आवास विकास के माध्यम से। उन सपेरे परिवारों की कोई मदद नहीं हो रही थी। गरीब हैं, इनको समाजवादी पेंशन देने का काम हो। उसी समय जिलाधिकारी ने उन परिवारों को समाजवादी पेंशन से जोड़ने का काम किया। इसी तरह कुशीनगर के जिलाधिकारी थे, जब उनको ये सूचना मिली तो उन्होंने कहा कि हमारे यहाँ बजट थोड़ा कम है, अगर जिले को बजट ज़्यादा मिल जाएगा तो इस तरह के मुसहर जाति के और तमाम ऐसे परिवार हैं उनको भी हम जोड़ने का काम करेंगे। तो उसी समय फैसला लेकर के बजट बढ़ा करके उन परिवारों को भी जोड़ने का काम किया।
हर खबर पर होगी आपकी पकड़। सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल VidrohiANAND को और बेल आइकॉन दबाना न भूलिए।